नमस्कार, मैं प्रिया, धड़ाधड़ तीस खबरों में आपका स्वागत है। चले जानते हैं देश प्रदेश की अब तक की प्रमुख खबरों को। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बुधवार को पुडुचेरी में 25वें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का उद्घाटन किया। स्वामी विवेकानंद की जयंती के मौके पर आयोजित इस कार्यक्रम में पीएम मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए लोगों को संबोधित भी किया। मोदी ने कहा कि विश्व ने इस बात को माना है कि आज भारत के साथ दो असीम शक्तियाँ, डेमोग्राफी और डेमोक्रेसी है। उत्तर प्रदेश चुनाव से ठीक पहले भारतीय जनता पार्टी छोड़ने वाले स्वामी प्रसाद मौर्य ने साफ़ कर दिया है कि वो समाजवादी पार्टी में शामिल होने जा रहे हैं। उन्होंने कहा है कि 14 जनवरी को वो सपा का दामन थामेंगे। स्वामी प्रसाद मौर्य ने कहा कि मैं 14 जनवरी को समाजवादी पार्टी में शामिल होने जा रहा हूँ। मुझे किसी भी छोटे या बड़े नेता का फोन नहीं आया है। यदि वो समय पर सजग होते और जनता के मुद्दे पर काम किया होता तो भाजपा को इसका सामना नहीं करना पड़ता। पंजाब विधानसभा चुनाव में कांग्रेस विपक्षी दल से लड़ रही है या फिर आपस में ही संघर्ष चल रहा है? पार्टी नेताओं के रवैये में से यह सवाल उठता है। कांग्रेस के पूर्व सांसद मनीष तिवारी ने एक बार फिर से प्रदेश के सीएम चरणजीत सिंह चन्नी पर हमला बोला है। मनीष तिवारी ने ट्वीट कर कहा कि पंजाब को एक ऐसे मुख्यमंत्री की ज़रूरत है जो राज्य की चुनौतियों का समाधान कर सके, कठिन निर्णय लेने की क्षमता हो। इसके आगे तिवारी ने कहा कि पंजाब को गंभीर लोगों की ज़रूरत है जिसकी राजनीति सोशल इंजीनियरिंग ना हो, मनोरंजन और मुफ़्त की चीज़ें बांटने पर ही ध्यान ना हो। मध्य प्रदेश के छतरपुर ज़िले में स्वास्थ्य विभाग की एक बड़ी लापरवाही सामने आई है, जिसके बाद स्वास्थ्य विभाग सवालों के घेरे में है। दरअसल छतरपुर ज़िले की गौरीहार में रहने वाली 60 वर्ष की बुज़ुर्ग रामप्यारी पटेल को कोरोना पॉजिटिव बताकर उसके घर को कंटेनमेंट जोन घोषित कर दिया गया। घर के बाहर और आसपास कंटेनमेंट एरिया का पोस्टर भी लगा दिया गया, लेकिन उनकी कोरोना जाँच अभी तक हुई ही नहीं है। पश्चिमी यूपी के बड़े नेता और पूर्व सांसद अवतार सिंह भड़ाना बुधवार को राष्ट्रीय लोकदल में शामिल हो गए। रालोद के राष्ट्रीय अध्यक्ष चौधरी जयंत सिंह से मुलाकात के बाद उन्होंने पार्टी का दामन थाम लिया है। आरएलडी के ट्विटर हैंडल से दोनों नेताओं के बीच मुलाकात की तस्वीर साझा करते हुए ये जानकारी दी गई। यूपी में विधानसभा चुनाव के लिए रालोद ने समाजवादी पार्टी से गठबंधन किया है। बिग बॉस तेरह फेम शहनाज गिल अपने खास दोस्त सिद्धार्थ शुक्ला के खोने की गम में अब धीरे धीरे उबरने लगी हैं। वो अब अपने काम और करियर पर फोकस कर रही हैं और फिर से काम पर लौट चुकी हैं। वो अब पहले की तरह फिर से लोगों से मिलना जुलना शुरू कर चुकी हैं। साथ ही साथ वो सोशल मीडिया पर भी एक्टिव रहने लगी है। इस बीच पंजाब की कटरीना कैफ कही जाने वाली एक्ट्रेस ने अपने इंस्टाग्राम पर अपने नए फोटोशूट की रील शेयर की है, जिसमें वो अलग अलग स्टाइल पोज करती दिखाई दे रही हैं। उन्होंने सेलिब्रिटी फोटोग्राफर दब्बू रत्नानी की कैलेंडर के लिए अपना फोटोशूट करवाया है। सुप्रीम कोर्ट ने हरिद्वार और राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में हाल ही में आयोजित हुए कार्यक्रम में कथित रूप से नफरत फैलाने वाले भाषण देने वाले लोगों के खिलाफ जाँच और कार्रवाई सुनिश्चित करने का निर्देश देने का अनुरोध करने वाली याचिका पर बुधवार को केंद्र और अन्य से जवाब मांगा। प्रधान न्यायाधीश एन वी रमन, न्यायमूर्ति सूर्यकांत और न्यायमूर्ति हिमा कोहली की पीठ ने पत्रकार कुर्बान अली और पटना उच्च न्यायालय की पूर्व न्यायाधीश और वरिष्ठ अधिवक्ता अंजना प्रकाश की याचिका पर नोटिस जारी किया है। सुप्रीम कोर्ट मुस्लिम समुदाय के खिलाफ कथित आपत्तिजनक भाषणों के इस मामले में अगली सुनवाई दस दिनों में होने वाली है। केंद्र की मोदी सरकार ओबीसी आरक्षण के लिए क्रीमी लेयर की सीमा को 8 लाख से बढ़ाकर 12 लाख करने की तैयारी में है। इसके अलावा सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय इस बात पर भी विचार कर रही है कि सालाना इनकम से सैलरी और खेती से हुई कमाई को भी शामिल किया जाए या नहीं। इकोनॉमिक टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक एक सीनियर अधिकारी ने कहा है कि मंत्रालय की तरफ से इस पर पुनर्विचार करने का आदेश जारी किया गया है। हम इस बारे में राय मशवरा ले रहे हैं। फिलहाल सरकारी नौकरी और उच्च शिक्षण संस्थानों में अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए सत्ताईस फीसदी का आरक्षण है। फिलहाल इस आरक्षण के लिए आठ लाख तक की सालाना आय की समय सीमा तय की गई है। बीते पांच जनवरी को पंजाब दौरे पर गए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सुरक्षा में हुई बड़ी चूक के मामले की जांच सुप्रीम कोर्ट की बनाई कमेटी करेगी। सुप्रीम कोर्ट ने बुधवार को मामले की सुनवाई करते हुए उच्चतम न्यायालय की ही रिटायर्ड जज इंदु मल्होत्रा की अगुवाई में चार सदस्यों वाली कमेटी गठित की है। इसकी उम्मीद से पहले ही की जा रही थी कि शीर्ष न्यायालय इस मामले की जांच अपने ही किसी रिटायर्ड जस्टिस द्वारा करवा सकता है। भारत के एक दिन की राहत के बाद कोरोना संक्रमण के नए मामलों में फिर उछाल देखा गया है। स्वास्थ्य मंत्रालय के आंकड़े के मुताबिक बीते एक दिन में कोरोना के एक लाख चौरानवे हजार सात सौ बीस नए मामले दर्ज किए गए हैं और दैनिक संक्रमण दर भी बढ़कर ग्यारह दशमलव शून्य पांच फीसदी हो गया है। देश में जारी कोरोना की तीसरी लहर के दौरान पहली बार एक्टिव मामले नौ लाख पार हो गए हैं। ये आंकड़ा अब तक कुल कोरोना मामलों का दो दशमलव छह पांच फीसदी है। वहीं रिकवरी रेट भी कम होकर छियानवे दशमलव शून्य एक प्रतिशत पर चली गई है। इस दौरान चार सौ बयालीस लोगों की जान गई है। शीर्ष सरकारी एक्सपर्ट का कहना है कि कोरोना के ओमिक्रॉन वेरिएंट को रोकना लगभग असंभव है और आखिरकार ये पूरी दुनिया को संक्रमित करके ही रहेगा। Indian Council of Medical Research यानी आईसीएमआर से जुड़े डॉक्टर जयप्रकाश मुल्लई ने बताया है कि ओमिक्रॉन वेरिएंट को फैलने से कोरोना वैक्सीन की बूस्टर डोज भी नहीं रोक सकती है। आईसीएमआर के नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ एपिडेमियोलॉजी की साइंटिफिक एडवाइजरी कमेटी के चेयरपर्सन डॉक्टर जयप्रकाशन ने समाचार चैनल एनडीटीवी से बातचीत के दौरान ये कहा है कि अब कोरोना खतरनाक नहीं है क्योंकि इसका नया स्ट्रेन कमजोर है और अस्पताल में भर्ती होने की वैसी जरूरत नहीं है। सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय का आधिकारिक ट्विटर हैंडल बुधवार को कुछ देर के लिए हैक हो गया। इस दौरान आईबी मंत्रालय के ट्विटर अकाउंट का नाम बदलकर एंटरप्रेन्योर एलन मस्क के नाम से कर दिया गया था। हालांकि अब यह अकाउंट रिस्टोर कर लिया गया है। अकाउंट हैक होने के कुछ ही मिनटों बाद आईबी मिनिस्ट्री ने ट्वीट किया, जिसके बाद बताया गया है कि एमआईबी India को अब रिस्टोर कर लिया गया है। मंत्रालय मंत्रालय के ट्विटर पर चौदह लाख से ज्यादा फॉलोअर्स है। देश भर में कोरोना संक्रमण के मामले तेजी के साथ बढ़ रहे हैं। ऐसे में केंद्र ने राज्यों को चिट्ठी लिखकर ऑक्सीजन की उपलब्धता को लेकर आगाह किया है। केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव राजेश भूषण ने सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को एक चिट्ठी लिखी है, जिसमें कहा गया है कि सभी स्वास्थ्य सुविधाओं पर लिक्विड मेडिकल ऑक्सीजन के टैंक पर्याप्त रूप से भरे जाने चाहिए। टैंकों का, को रिफिल करने के लिए निर्बाध सप्लाई होनी चाहिए। सभी पीएसए संयंत्र पूरी तरह से काम करने की स्थिति में होने चाहिए। प्लांट के रखरखाव के लिए सभी जरूरी कदम उठाए जाए। Paschim Bengal joint entrance exam 2022 के लिए आवेदन से वंचित रह गए उम्मीदवारों के लिए खुशखबरी। West Bengal joint entrance examination board ने W B J double E दो हज़ार बाईस के लिए आवेदन की तारीख को आगे बढ़ा दिया है। बोर्ड की तरफ से आज 12 जनवरी 2022 को जारी नोटिस के अनुसार वर्तमान में फैली कोरोना महामारी को देखते हुए उम्मीदवारों के हित में W B J double E दो हज़ार बाईस के लिए ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तारीख 16 जनवरी की शाम छह बजे तक के लिए बढ़ाई जाती है। इससे पहले आवेदन की अंतिम तारीख 10 जनवरी दो हज़ार बाईस निर्धारित थी।
युवाओं के लिए प्रेरणा के स्रोत स्वामी विवेकानंद जी की आज जयंती है। विवेकानंद जी ज्ञान और उत्साह का वो अथाह सागर है जिनमें हर युवा विश्वास के गोते लगाकर उन्हें अपना आदर्श मानता है। शुभ अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्वामी विवेकानंद को भावपूर्ण श्रद्धांजलि अर्पित की और उनकी सराहना करते हुए कहा कि उनका जीवन राष्ट्रीय उत्थान के लिए सदैव समर्पित रहा। चुनाव अमूमन गरीबी, बेरोजगारी, शिक्षा, स्वास्थ्य, पर्यावरण और इंटरनेट जैसे कई मुद्दों पर लड़े जाते हैं। बाल झड़ने या गंजेपन की समस्या का किसी देश में एक अहम चुनावी मुद्दा बनने की कल्पना शायद ही किसी ने की होगी। हालाँकि दक्षिण कोरिया में आगामी राष्ट्रपति चुनाव को लेकर डेमोक्रेटिक पार्टी के उम्मीदवार ली जेम्युंग ने इसे अपना चुनावी मुद्दा बनाकर न सिर्फ़ अपने विरोधी बल्कि पूरी दुनिया को हैरत में डाल दिया है। दरअसल पांच करोड़ की आबादी वाले दक्षिण कोरिया की तकरीबन एक करोड़ आबादी बीस प्रतिशत बाल झड़ने या गंजेपन की समस्या से पीड़ित है। पिछले दिनों राजधानी दिल्ली एनसीआर समेत उत्तर भारत में हुई बारिश का असर अब दिखना शुरू हो गया है। उत्तर पहाड़ी इलाके उत्तराखंड, कश्मीर, हिमाचल में भारी बर्फबारी ने मैदानी इलाकों में ठंड बढ़ा दी है। तेज हवाओं के साथ शीतलहर दस्तक दे रही है, जिससे पारा भी लुढ़कना शुरू हो गया है। दिल्ली एनसीआर में एकाएक सर्दी बढ़ गई है, जिससे पारा छह दशमलव पांच डिग्री सेल्सियस तक लुढ़क गया है। देश में कोरोना संक्रमण के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। इस बीच केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी भी कोरोना पॉजिटिव हो गए हैं। उन्होंने खुद ट्वीट करके इसकी जानकारी दी है। केंद्रीय मंत्री की रिपोर्ट पॉजिटिव आने के बाद खुद को आइसोलेट कर लिया है और उनके संपर्क में आए लोगों से कोरोना का टेस्ट करवाने का आग्रह किया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज तमिलनाडु को बड़ी सौगात दे चुके हैं। पीएम मोदी तमिलनाडु में ग्यारह नए सरकारी मेडिकल कॉलेज का उद्घाटन करते देखे गए। इसके अलावा मोदी चेन्नई में central institute of classical Tamil के एक नए परिसर का भी उद्घाटन करते देखे गए। ये पूरा कार्यक्रम वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए हुआ। भारत और चीन के बीच बुधवार को चौदहवें दौरे की सीमा वार्ता हुई। सैन्य कमांडर स्तर की इस वार्ता में पूर्वी लद्दाख में टकराव वाले शेष स्थानों से दोनों देश के सैनिकों को पीछे हटाने की प्रक्रिया पर चर्चा हुई। हालाँकि चीन ने वार्ता शुरू होने से पहले ही दबाव की रणनीति अपनाते हुए सीमा पर हालात सामान्य करने का जिम्मा भारत पर थोप दिया। दस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस को दोनों देश के बीच तेरहवें दौरे की सीमा वार्ता हुई थी। पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह कोरोना से संक्रमित हो गए। हालाँकि उन्हें हल्के लक्षण हैं। वहीं दिल्ली विधानसभा स्पीकर राम निवास गोयल भी कोरोना पॉजिटिव हो गए। हालाँकि स्पीकर हल्के लक्षण से संक्रमित है। उन्होंने खुद को घर पर आइसोलेट कर लिया है। यूपी में चुनाव से पहले भारतीय जनता पार्टी को लगातार झटके लग रहे हैं। पिछले दो दिनों में पांचवें विधायक ने भी भाजपा को झटका दे दिया। भाजपा विधायक अवतार सिंह भड़ाना ने अब पार्टी छोड़ दी और राष्ट्रीय लोकदल में शामिल हो गए हैं। देश भर में कोरोना संक्रमण से जुड़े हालात को देखते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गुरुवार को अलग अलग राज्यों के मुख्यमंत्री के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से संवाद साधेंगे। इस बैठक में अन्य राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे भी हिस्सा लेने वाले हैं। इस वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में देश भर से तीस मुख्यमंत्री शामिल होंगे। देश में इस समय कोरोना वायरस की तीसरी लहर चल रही है। इससे मुकाबले के लिए केंद्र और राज्य सरकार की तैयारी ज़ोर शोर से चल रही है। तीन जनवरी से देश में पंद्रह साल से अठारह साल के बच्चों को भी कोरोना से बचाने के लिए वैक्सीन डोज दी जा रही है। इस कड़ी में लक्षद्वीप में बड़ा मुकाम हासिल किया है। लक्षद्वीप में पंद्रह से अठारह साल की आयु के सभी पात्र बच्चों का टीकाकरण सौ फ़ीसदी पूरा हो गया है। इसके साथ ही यह केंद्र शासित प्रदेशों और राज्य में यह उपलब्धि हासिल करने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश बन गया है।
अक्षय कुमार बॉलीवुड के सबसे बिजी एक्टर्स में से एक है, जो कि महामारी के वक्त भी काम कर रहे हैं। उन्होंने महामारी के समय भी फिल्म करनी बंद नहीं की है। इन दिनों कोरोना का नया वेरिएंट ओमिक्रॉन के आने से हम सभी तीसरे वेव से गुजर रहे हैं, लेकिन अक्षय कुमार ने अपनी फिल्म राम सेतु के आखिरी स्केड्यूल की शूटिंग करने का फैसला किया है। महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई में लगातार चौथे दिन मंगलवार को कोरोना के मामलों में गिरावट दर्ज की गई। यहां टेस्ट पॉजिटिविटी रेट सोमवार को 28 प्रतिशत पर था, जो गिरकर मंगलवार को 18.7 प्रतिशत तक पहुंच गया। इस पर विशेषज्ञों ने तर्क दिया है कि ये बीमारियों में तेजी से कमी होने के संकेत है। महाराष्ट्र कोविड टास्क फोर्स के सदस्य डॉक्टर शशांक जोशी का कहना है कि शहर की कोरोना रिपोर्ट के अनुसार मुंबई अपने चरम को पार कर गई है। कोविड नाइन्टीन की तीसरी लहर जल्द स्थिर हो सकती है। उत्तर प्रदेश में मचे सियासी घमासान के बीच भाजपा के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष और गृह मंत्री अमित शाह लगातार दूसरे दिन बुधवार को उत्तर प्रदेश भाजपा कोर ग्रुप के नेताओं के साथ भाजपा मुख्यालय में महत्वपूर्ण बैठक कर रहे हैं। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव के मद्देनजर उम्मीदवारों के चयन के लिए शाह की अध्यक्षता में दिल्ली के पार्टी मुख्यालय में चल रही इस बड़ी बैठक में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य के अलावा पार्टी के कई अन्य नेता मौजूद रहे। कांग्रेस ने वोडाफोन आइडिया में सरकार की हिस्सेदारी बढ़ाकर करीब पैंतीस दशमलव आठ फीसदी करने पर सवाल उठाया है। पार्टी ने आरोप लगाया है कि सरकार सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम को बेच रही है और निजी क्षेत्र में हिस्सेदारी खरीद रही है, जो समझदारी भरा कदम नहीं है। विपक्ष के नेता मल्लिकार्जुन खड़गे ने बुधवार को कहा कि केंद्र सरकार के पास अब वोडाफोन आइडिया का छत्तीस प्रतिशत हिस्सा है। पंजाब चुनाव को लेकर राजनीतिक दलों ने कमर कस ली है। नेता प्रदेश का जोर शोर से दौरा भी चल रहा है। इसी कड़ी में आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक और दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल चंडीगढ़ दौरे पर हैं। यहां उन्होंने पंजाब की चन्नी सरकार पर जोरदार हमला किया है। उन्होंने कहा है कि प्रदेश में कानून व्यवस्था की स्थिति खराब होती जा रही है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है राजीव कुमार पासवान, राहुल सिंह, राजेश सिंह, राहुल कुमार, लक्ष्मण, लखन तांबले, रोहित रॉक, तूफानी डिजिटल, राकेश सिंह, सोनू कुमार, उज्जवल कुमार, सैयद रईश, रोहित आयुष। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार उत्तर प्रदेश चुनाव में किस पार्टी के जीतने की सबसे ज्यादा संभावना है? अपने जवाब में कॉमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। देश प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।